क्वांटम मेकनिक्स को परिभाज़त करने के लिए जो दूसरा प्रभाव सामने आया वो कृष्टिका इस्पेक्ट्रम का है कुण काली वस्तू या कृष्टिका उसे अगर हम अलग-अलग टाप पर गरम करते हैं तो उसके अलग-अलग ऊज़ा इस्पेक्ट्रम हमें परात होते हैं यह उज़ा इस्पेक्ट्रम इस तरह से हुए प्रदर्शित होते हैं अलग-अलग ताप 1500 के और 2000 के पर जब हम कृष्टिका को गरम करते हैं तो निकलने वाली विकिर्णों की तरण धेरने के सापेक्ष उनकी उत्सवर्चे उज़ा को अगर प्रेक्षित किया जाए तो यह वक्र हमें इस तरह से प्रात होते हैं आप देख रहे हैं इन वक्रों की बहुत अच्छी विशेष्टा है कि यह वक्र सतत हैं विविक्त नहीं है जबकि हम विकिर्णों के बारे में जानते हैं कि विकिर्ण में उगुर्जा फोटोन के रूप में अगर होती है तो वो विविक्त रूप में होती है या अन्य कोई विकिर्ण अगर हम देखें तो लाइन इस्पेक्ट्रम हमें प्रा होता है कि दूसरी विझेश्टा कि आप देखे जैसे जैसे तरंगLD घ्रय का मान बढ़ता जाता है वैसर प्रारंद में उच्छित औरजा घ्रमान भी बढ़ता है कि मिश्चित टरंग12ग roommate को एक उत्वतित ओर घ्रमान अधिखत्तर है आप हो पूर इसमें देखने मों मिलता है कि उसके बाद त्रेंधर में बढ़ने के साथ उससर्दित और जामान लगातार काम होता जाता है कि यह इनकी सबसे बड़ी विशेश्चता है क्लासिकल मेकनिक्स में इस इस्पेक्ट्रम को परिवाशित करने के लिए किसी तरह का कोई एक नियम प्रदर्शित नहीं किया गया classical mechanics में इने प्रदर्शित करने के लिए ये दो नियम इसमें प्रदर्शित किये गए एक religion नियम जो इसके lower तरंधेरे पार्ट को प्रदर्शित करता है और दूसरा graphene का नियम जो maximum तरंधेरे पार्ट को define करता है वह तरंदेरे जिस पर अदित्तम उर्जा का उस्तरजण हो रहा है आप देखें ताब बढ़ दे के साथ उसका मांद आ रोप से बढ़ना चाहिए लेकिन यहाँ पर उसका मांद लगाता गडट रहा है यानि अदित्तम उस्तरजण तरंदेरे तृष्टिका के ताब के वितक मेकनिक्स के जो परिकल्पना की थी में तो उसक में परिकल्पना की तो आइस स्बेक्टर्म को परिवाशित करने के लिए ब्रेटिering ब्रेक्स के बराबर होती है यह रेडियेशन ऑसिलेटर होते हैं मैं और किसी ताप पर रेडियेशन ऑसिलेटर का ध्यनत्र जिस तरह से रिया इक्वल टू एक्सपोनेंशियल इस एक्सप्रेशन सफॉर्म दिए लगता है यह हमार पास इमबर ऑफ उस्यलेटर हैं in की ऊसवार्जा की घणहीं कि तो इनकी ऊसवार्जा हमार पास स्थाल से आती है यह ऊसवार्जा पृतेक रेडिशन आशिक्यार की है कि एस्टी ओपन की तूदिक आवर एचबी वाई एक टी माइनस वन इन दोना को मैंटिपल करके प्रैंक ने एक रिडियेशन लौ परिवाशित किया रिडियेशन लौ इस तरह से ये प्रैंच का रिडियेशन लौ आता है कि यह है कि यह और तीक हुक Bye और इसीन गजनौर करते हैं तो हमें तरह भरके रूप में यह इस तरह से प्राप्त होता है है तो जब हम बात करते हैं यह प्लैस का रिडियेशन लौ है यह एक ही नियम इस पूरे स्पेक्ट्रम को परिवाश्यत करने के काम आता है कि इस पेक्ट्रम के तीम भाग है पहला कम तरंग धर्ने वाला जहापर उस्वर्जित hood बढ़ रही है इस में जहापर अ singular को उसके आगे जब तरंग कबढ़ती है तो उड्रा तया है वहता को ही थे में इस्वर्जित के प्रदों यह और तरस्ष्र रे अकश इसके मद्दे का शेत्रफल कुल उसरजीत ऊर्जाप को ठ Snr to करता है जैसे डैसे जैसे ताप बढ़ता जाँ है। आप जैसे एक सर उत्सरजित उखर्जा के बनावर होगी और 2000 पर यह कर्व और तरंध्र्रेख्ष इतना जादा बढ़ जाता है या जैसे जैसे ताब बढ़ता जाता है कुल उत्सरजित उखर्जा का मान भी लगातार बढ़ता जाता है अगर हम इस कृष्ट का विकीरण को प्लांक के क्वांटम नियम से परवाश्चत करना चाहें तो इस एक क्वांटम नियम से बड़े आसानी से इसे प्रदर्शित किया जा सकता है कम तरंधर्णे होने पर आप देखें इसमें जो कोफीजेंट अमरबाल आ रहा है एकस्पोनेशल का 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 एकस्पोनेशल सब्सक्राइब करने के साथ इंक्रीजिंग करना में प्राप्त होता है जो इसके इस पार्ट को प्रदर्शित कर रहा है कि जैसे जैसे तरंग देना बढ़ रही है वैसे वैसे उस सर्जित उर्जा गमान लगाता बढ़ रहा है जब हम अधितन उस सर्जित की बात करेंगे तो ये नियम पूरी तरह से इस नियम में गनवट हो जाता है वीम के नियम में और बिल्कुल वीम कॉंस्टेंट वही आता है जो क्लासिकल मेकनेक्स में है अधिक तरंग धर्रे की बात करें तरंग धर्रे अधिक होने पर क्योंकि लेमड़ डिनॉमिनेटर में है तो hc ईप उपन लेमड़ के T कमान लेमड़ अधिक होने पर hc उपन लेमड़ के T कमान एक से बहुत कम होगा तो हम उस समें पिर ये एक्सपोरिर्यिशल कमान पावर इसकी यहां पर बहुत कम हो जाएगी अप्रोक्सिमेंटी हम वाल सकते हैं यह 0 हो जाए तो इसका मान एक से बहुत कम होता यहां पर हम इसे अचोड़ दें तो अब यू लेब्डा दी लेब्डा वाला है एट पाई के टी इपोल नेंडा रेस्ट लौट फोर डी लेम्डा जैसे जैसे तरंध्र ग्मान बढ़ता जाएगा वैसे वैसे उत्सर्जित उग्जा तामान बढ़ता जाएगा लेमडा के माइनस चार पावर के समान उपाती है इसलिए यह लेंडा डी लेंडा गमान बढ़ेगा वैसे वैसे इसका मान यू लेंडा डी लेंडा गमान लगाता होता जाए तो ऊंटम मैकनिक्स में एक ही नियम से प्लाइक्स के quantum नियम से पूर कृष्णिका विकिरण को पूरी तरह से परिभाशित किया जा सकता है इसलिए classical mechanics से जादा उपयोगिता quantum सिद्धान्त की मानी गई है quantum सिद्धान्त जहां पर भी हम इसे काम में लेना चाहें यह हर घटना को परिभाशित कर सकता है तो आज के लिए इतना ही कृष्णिका विकिरण स्पेक्ट्रम को quantum physics के आधार पर परिभाशित करना अगले व्यक्षान में हम तीसरा प्रभाव देखेंगे quantum प्रभाव थैंक्यू